हेलो एवरीवन, आप सभी का RkVillagefriend पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में सरसों की खेती में कितनी मात्रा में कौन सी उर्वरक का प्रयोग करें, इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में सम्मिलित की गई है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा आने वाली नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर कर दीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तथा एक साथ में लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि अंत में लाइक करना भूल जाते हैं। सरसों की बिजाई का समय आ गया है तो बिजाई करते समय कुछ विशेष बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। जैसे बीज की मात्रा की बात की जाए तो एक हेक्टेयर में एक किलो बीज की मात्रा संस्तुत की जाती है, लेकिन ये ये मात्रा जो है वो हमको सीड ड्रिल की सहायता से यदि बिजाई करते हैं तब उसके लिए तो पर्याप्त होती है, लेकिन यदि हम छिड़काव बीज से करते हैं तो उसमें ये मात्रा हमारी कम पड़ जाती है, क्योंकि बहुत सारा बीज हमारा ऊपर ही रह जाता है, इसलिए हमारी सरसों जो है वो काफ़ी दूर दूर हो जाती है, इसलिए हमको मात्रा इसमें बढ़ा लेनी चाहिए। सवा किलो से से लेकर के एक, एक किलो चार सौ ग्राम तक हमको कर लेना चाहिए एक एकड़ के लिए। और सरसों की बिजाई से पहले ही अपने खेत को खूब अच्छे तरीके से तैयार कर लेना चाहिए, खूब गहरी जुताई। और बुआई से पहले ये भी ध्यान रखना चाहिए कि बीज को संशोधित कर लेना चाहिए। अगर हम बीज मार्केट से लाते हैं, पैकेट बंद लाते हैं तो ज़्यादातर वो संशोधित होता है, लेकिन यदि हम घर के बीज की बिजाई करते हैं तो उसको संशोधित करना बहुत ही आवश्यक होता है। दो ग्राम कार्बेंडाजिम प्रति किलो बीज के हिसाब से उसको संशोधित कर लेना चाहिए तथा जो पैकेट लाते हैं उस पर भी लिखा होता है कि संशोधित है कि नहीं है, तो इस तरीके से उसको हम जानकारी कर सकते हैं। और उसके बाद आती है हमें खाद की मात्रा, जो हमारे संशुद्ध है, जो रिकमेंडेड है विश्वविद्यालयों द्वारा, शोध इंस्टीट्यूट द्वारा, वो है साठ कुंटल गोबर की सड़ी हुई खाद अंतिम जुताई के समय तथा 120 किलोग्राम नत्रजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस एवं 60 किलोग्राम पोटास, ये 60-60 का हिसाब रहता है, प्रति हेक्टेयर के हिसाब से डालना चाहिए। उसमें जो नाइट्रोजन होती है उसकी आधी मात्रा खेत बनाते समय तथा आधी मात्रा जो बचती है पहली सिंचाई के समय जब हमारी सरसों 30 दिन की हो जाए उस समय डालना चाहिए। ये हमारी रिकमेंडेड है, ये संशोधित की गई है। यदि हम एसएसपी का प्रयोग करते हैं तो इसके लिए 100 किलोग्राम सिंगल सुपर फास्फेट तथा 35 किलोग्राम नत्रजन तथा 25 किलोग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास की संस्तुति की जाती है। यदि हम एसएसपी का प्रयोग करते हैं तो सल्फर या गंधक का प्रयोग करने की विशेष आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन यदि हम डीएपी का प्रयोग कर रहे हैं तो गंधक का प्रयोग करना बहुत ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि गंधक के प्रयोग से तेल की मात्रा भी बढ़ जाती है और साथ में जिस समय पाला पड़ने लगता है, उस समय हमारे पौधों को बहुत ही ये हेल्प करता है उनसे बचाने के लिए। तो गंधक जो दानेदार आता है, उसका अगर प्रयोग किया जाए तो सबसे अच्छा रहता है। इसके लिए क्या करना चाहिए, लगभग एक हेक्टेयर के लिए पंद्रह से सोलह किलो वो दानेदार जो दाल की तरीके से आता है, उसका प्रयोग करना चाहिए। वो सबसे अच्छा हमको रिजल्ट देता है। उसको छिटकने में भी अच्छा रहता है, बोने में भी आसान रहता है और जो पाउडर रूप में, पाउडर फॉर्म में आता है, उसको बोने में भी दिक्कत होती है। अब हम जो अपने हिसाब से अपने खेतों में करते हैं, वो क्या करते हैं, नत्रजन की मात्रा को हम बढ़ा लेते हैं, इसको हम डेढ़ कुंटल कर लेते हैं और तीन बराबर भागों में बांट लेते हैं। एक तिहाई खेत बनाते समय डाल देते हैं, जब जुताई करते हैं उसी समय, जब फास्फोरस और पोटाश डालते हैं उसी समय डाल देते हैं तथा दूसरी डोज जब हमारा तीस दिन की सरसों हो जाती है, जब पहले हम सिंचाई करते हैं उस समय डाल देते हैं तथा हम जो अगली डोज हमारी बचती है एक तिहाई, उसको हम जब दूसरी सिंचाई करते हैं उस समय उसको प्रयोग करते हैं या बरसात बरसात हो जाती है तो उसके साथ में प्रयोग कर देते हैं। इस प्रकार से हम अपनी उर्वरक का प्रयोग अपनी सरसों में करते हैं और साथ में दानेदार जो सल्फ़र आता है उसका प्रयोग करते हैं। तो सल्फ़र हमारा बहुत सारा कार्य करता है, तो तेल की मात्रा को भी बढ़ा देता है, साथ में बेमौसम अधिक वर्षा हो जाती है तब भी हमारे पौधों को अतिरिक्त सुरक्षा प्रदान कर देता है। तो सरसों की खेती के लिए या तिलहन वाली जितनी भी खेती होती है उसमें गंधक का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। ये छोटी सी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। पसंद आई हो तो अन्य किसानों के साथ शेयर करें तथा एक लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी प्रकार की छोटी-मोटी जानकारियों के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।